नमस्कार दोस्तों, Education 24 में आपका स्वागत है। दोस्तों आज मैं आपको भिन्नों का जोड़ बताऊंगा बिल्कुल आसान तरीके से। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और शेयर करना ना भूलिए। तो आइए वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों मैं यहाँ पे दो सवाल लिया हूँ। सबसे पहले हम एक सवाल को करेंगे, फिर उसके बाद दूसरे सवाल को भी मैं आपको बताऊँगा। देखिए यहाँ पे मैं एक सवाल लिया हूँ, एक बटा दो प्लस तीन बटा चार प्लस पाँच बटा छः। तो दोस्तों आपको तो मालूम होगा कि इसको ऊपर वाले को हम अंश कहते हैं और नीचे वाले को हर कहते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले मैं क्वेश्चन लिख लेता हूँ, एक बटा दो प्लस तीन बटा चार प्लस पाँच बटा छः। अब ध्यान दीजिएगा दोस्तों, भिन्नों का जोड़ करने के लिए सबसे पहले क्या करना होता है कि इसका जो हर है दो चार छः, हम सबसे पहले क्या करेंगे कि इसके हरों का लसो निकालेंगे, दो चार छः का लसो निकालेंगे, ठीक है। तो आइए लसो निकालते हैं। तो जब हम दो चार छः का लसो निकालेंगे तो देखिए मैं निकालता हूँ, दो चार छः। दोस्तों अगर आपको लसो निकालना नहीं आता है तो लसो कैसे निकाला जाता है इसके ऊपर मैं एक वीडियो बनाया हूँ, आप जाके देख सकते हैं। दोस्तों लसो निकालेंगे इसका, दो एकम दो, दो दूना चार, दो तीन छः, फिर उसके बाद दो से कटाएंगे, दो एकम दो, दो एकम दो, और तीन को उसी तरीके से उतार देंगे, फिर तीन से कटा देंगे, एक एक और एक। तो ये हो गया दोस्तों दो दूना चार और चार तिया बारह। तो इसका जो लसो आ गया दोस्तों दो चार और छः, दो चार और छः का अगर हम लसो निकालेंगे तो कितना होगा, बारह होगा। तो इसके हरों का लसो निकाल लेंगे। फिर उसके बाद क्या करेंगे कि अब दो से बारह में भाग देंगे तो कितना होगा, दो छक्के बारह, और छः से एक में गुणा कर देंगे, ठीक है। दो से बारह में भाग देंगे तो छः आएगा और छः से एक में गुणा कर देंगे तो कितना होगा, छः एकम छः। फिर उसके बाद प्लस है तो प्लस लिख देंगे। फिर उसके बाद चार से बारह में भाग देंगे तो कितना होगा, चार तिया बारह, तीन होगा, और तीन से तीन में गुणा करेंगे तो कितना होगा, नौ होगा। फिर उसके बाद क्या है, प्लस है तो प्लस लिखेंगे। फिर छः से गुणा करेंगे, छः से भाग देंगे बारह में तो कितने बार में जाएगा, दो बार में। तो छः दूना बारह और दो से क्या करेंगे, पाँच में गुणा कर देंगे तो दो पाँचे दस। अब क्या करेंगे, अब हम इसको जोड़ देंगे, इसके अंश को जोड़ देंगे तो कितना होगा, नौ छः पंद्रह और पंद्रह दस पच्चीस। तो ये हो जाएगा दोस्तों पच्चीस बटा बारह। यही आपका क्या होगा, यही आपका आंसर हो गया दोस्तों।
ठीक है, उसी तरीके से हमारा दूसरा जो सवाल है इसको भी देखिए। दूसरा सवाल है दोस्तों दो बटा चार प्लस तीन बटा दो प्लस पाँच बटा बारह। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे कि इसका जो हर है चार दो बारह, चार दो बारह का हम लसो निकालेंगे। चार दो बारह का हम लसो निकालेंगे, चार दो बारह, इसका हम लसो निकालेंगे। तो लसो निकालने के लिए सबसे पहले हम दो से भाग देते हैं, फिर उसके बाद तीन से देते हैं, फिर चार पाँच, इस तरीके से जब तक कि संख्याओं जितनी भी संख्याएं हैं उनके जगह पे एक ना आ जाए। ठीक है, तो सबसे पहले मैं दो से इसमें भाग दूंगा तो दो दूना चार, फिर दो एकम दो, दो छक्का बारह। फिर हम दो से कटाएंगे तो दो एकम दो, एक, दो तिया छः। फिर हम तीन से कटाएंगे एक एक, तीन एकम तीन। तो ये आपका क्या आ गया, लसाव आ गया। तो फिर हम इसका गुणनखंड कर लेंगे तो दो दूना चार, चार तिया बारह, इसका लसाव कितना आ गया, बारह आ गया। तो हम क्या करेंगे, इसका जो हर है चार दो बारह, इसका हम लसाव निकालेंगे। तो लसाव कितना है, बारह है, तो हम इसके हरों का लसाव लिख लेंगे बारह। फिर उसके बाद क्या करेंगे, इसके हर से इसमें भाग देंगे तो कितने बार जाएगा, चार तिया बारह, तीन बार में जाएगा। अब तीन से क्या करेंगे कि तीन से हम दो में गुणा कर देंगे तो तीन दिना कितना होगा, छः होगा। फिर उसके बाद प्लस, अब फिर दो से बारह में भाग देंगे तो कितने बार जाएगा, छः बार में, दो छक्का बारह। अब छः से क्या करेंगे, तीन में गुणा कर देंगे तो छः तीन छः तिरी अट्ठारह। फिर उसके बाद प्लस, अब बारह से क्या करेंगे, बारह में भाग देंगे, कितने बार में जाएगा, एक बार में। अब एक से पाँच में गुणा करेंगे कितना होगा, पाँच होगा। फिर उसके बाद क्या करेंगे, इसके अंश को जोड़ देंगे तो कितना होगा, छः और पाँच ग्यारह, छः पाँच ग्यारह हो जाएगा और ग्यारह और अठारह कितना हो जाएगा, ग्यारह और अठारह हो जाएगा दोस्तों उनतीस, उनतीस बटा बारह। ये आपका क्या हो गया, आंसर हो गया। इसी तरीके से हम इसको भी हल करेंगे दोस्तों। सबसे पहले हम क्या करेंगे, तीन बटा पाँच प्लस नौ बटा छः प्लस चार बटा दो, हम क्या करेंगे कि इसके हरों का लसो निकालेंगे। तो हम इसके हरों का लसो निकालते हैं, पाँच छः और दो, इसके हरों का लसो निकालते हैं, दो तीन छः, दो एकम दो, फिर तीन से कटाएंगे, पाँच तीन एकम तीन, फिर ये पाँच से कट जाएगा, एक और एक। ठीक है, तो इसका गुणा कर लेंगे, दो तीन छः, छः पच्चीस तीस, तो दोस्तों तीन बटा पाँच प्लस नौ बटा छः प्लस चार बटा दो, इन इस भिन्न को जोड़ने के लिए क्या करेंगे, सबसे पहले हम इसके हरों का लसो निकालेंगे। तो इसके हरों का लसो कितना होगा दोस्तों, दो गुणे तीन गुणे पाँच बराबर तीस, दो तीन छः, छः पाँच तीस। इसके हरों का लसो कितना आ गया, तीस आ गया। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, इसके हरों का लसो जो है तीस यहाँ पे लिख लेंगे। उसके बाद से क्या करेंगे, पाँच से तीस में भाग देंगे तो कितने बार में जाएगा, छः बार में जाएगा। और छः से तीन में गुणा कर देंगे तो कितना होगा, छः तिरी अठारह होगा। फिर उसके बाद प्लस, फिर छः से क्या करेंगे, तीस में भाग देंगे, कितने बार में जाएगा, पाँच बार में जाएगा। और पाँच से नौ में गुणा कर देंगे कितना होगा, नौ पचे पैंतालीस प्लस, फिर दो से तीस में गुणा कर, सॉरी दो से तीस में भाग देंगे कितने बार में जाएगा, पंद्रह बार में जाएगा। और पंद्रह से चार में गुणा कर देंगे कितना होगा, पंद्रह चौका साठ। फिर उसके बाद इस संख्याओं को जोड़ लेंगे दोस्तों, तो पाँच आठ पाँच तेरह का तीन हासिल एक, और छः चार दस, दस इक्की ग्यारह एक बारह, और ये हो गया तीस। ठीक है दोस्तों, फिर हम एक सौ तेईस में क्या करेंगे, तीस से भाग देंगे, तीस से भाग देंगे कितने बार में जाएगा, चार बार में जाएगा, चार तीन बारह, एक सौ बीस बच जाएगा तीन। फिर दशमलव लगा के हम क्या उतार लेंगे, जीरो उतार लेंगे, तो कितना बार में जाएगा, एक बार में जाएगा। तो ये दोस्तों पूरा कट गया। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा आपका, यहाँ पे हो जाएगा आपका चार दशमलव एक, यही आपका क्या हुआ, आंसर हुआ। तो इस तरीके से कोई भी सवाल है दोस्तों, कोई भी सवाल है, भिन्नों का जोड़ अगर आता है तो सबसे पहले आप क्या करेंगे, एक बार मैं आपको और एक्सप्लेन कर देता हूँ, समझा देता हूँ। जैसे मान लीजिए कोई भी भिन्न का जोड़ ले लीजिए, जैसे मान लीजिए कि कोई सवाल है तीन बटा दो प्लस पाँच बटा चार प्लस तीन बटा आठ। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे कि भिन्न का जोड़ करने के लिए सबसे पहले हम क्या करेंगे, इसका जो हर है इन हरों का हम लसो निकालेंगे। तो लसो निकालिए, दो चार आठ, दो एकम दो, दो दूना चार, दो चौका आठ, दो एकम दो, दो एकम दो, दो दूना चार, एक एक और एक। तो इसका गुणा गुणनखंड कर लेंगे, दो दो दो, कितना होगा, दो दूना चार दूना आठ। तो दोस्तों इसके हरों का लसो कितना आ गया, आठ आ गया। तो हम इसके हरों का लसो लिख लेंगे। फिर उसके बाद क्या करेंगे, ध्यान दीजिए। फिर उसके बाद ये दो जो है, दो से हम भाग करेंगे आठ में, तो आठ भागा दो, आठ भागा दो, और इसमें गुणा कर देंगे तीन से, ठीक है। उसके बाद क्या है, प्लस है, तो प्लस लिखेंगे। फिर हम आठ में भाग देंगे चार से, तो आठ भागा चार, और गुणा कर देंगे पाँच से, फिर प्लस, फिर हम आठ में भाग देंगे आठ से और गुणा कर देंगे, गुणा कर देंगे कितने से, तीन से। इस तरीके से दोस्तों मैं आपको इसलिए बता रहा हूँ ताकि आपको समझ में आ जाए अच्छे से। देखिए मैं क्या किया हूँ, सबसे पहले मैं आठ में भाग किया हूँ दो से और गुणा कर दिया हूँ, तो अभी आपको समझ में आ जाएगा। तो जब दो से भाग करेंगे आठ में तो कितना होगा, दो चौका आठ, चार होगा और चार तिया बारह हो जाएगा। दो से भाग करेंगे आठ में कितने बार में जाएगा, चार और गुणा तीन, फिर प्लस, फिर चार से आठ में देंगे दो बार जाएगा, दो और गुणे पाँच, फिर प्लस, फिर आठ से आठ में भाग देंगे कितना बार में जाएगा, एक बार में जाएगा, तो एक हो जाएगा और गुणे तीन, बाटा कितना है, आठ है। फिर उसके बाद चार तिया बारह प्लस दो पचे दस प्लस तीन एकम तीन, फिर आठ। अब इन सबको जोड़ दीजिए तो जोड़ेंगे तो कितना होगा, बारह और दस कितना होगा, बाईस, बाईस तीन पच्चीस, तो ये हो जाएगा दोस्तों पच्चीस बटा आठ। यही आपका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो इस तरीके से आप किसी भी भिन्न का जोड़ कर सकते हैं, कोई भी संख्या हो आप उसको इसी तरीके से हल करेंगे। अभी मैं आपको एक और सवाल बता देता हूँ भिन्न का, ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए। जैसे मान लीजिए मैं कोई भी संख्या ले लेता हूँ, जैसे एक बटा दो प्लस तीन बटा चार प्लस पाँच बटा छः। अब इसको हल कैसे करेंगे, तो आपको पता ही है। सबसे पहले हम क्या करेंगे, सबसे पहले इसके हरों का लसो निकालेंगे। तो हरों का लसो निकालिए, दो चार और छः, दो चार छः का लसो निकालेंगे, दो दूना चार, दो तिया छः। फिर हम दो से ले जाएंगे एक, दो एकम दो और तीन को उतार देंगे। फिर तीन से जाएंगे एक, एक और एक, दो, दो और तीन, तो कितना हो जाएगा, दो दूना चार, चार तिया बारह। तो इसके हरों का लसो कितना आ गया, बारह आ गया। तो भिन्न का जोड़ करने के लिए एक बात हमेशा याद रखिएगा कि किसी भी भिन्न का जोड़ करने के लिए सबसे पहले हम उसके हरों का लसो निकालते हैं, और हरों का लसो निकालने के बाद हम क्या करते हैं कि उसके हरों से उसमें भाग देते हैं और फिर उसके अंश से गुणा कर देते हैं। तो दो से बारह में भाग देंगे, कितने बार में जाएगा, छः बार में, दो छक्के बारह, छः और छः से हम एक में गुणा कर देंगे। एक बार और समझिएगा, इसके हरों का लसो कितना आ गया, बारह आ गया। अब क्या करेंगे, सबसे पहले हम बारी बारी से सबसे हल करेंगे। तो सबसे पहले हम बारह में भाग देंगे दो से, तो दो से बारह में भाग देंगे तो कितना होगा, छः, दो छक्के बारह, और छः से क्या करेंगे, एक में गुणा कर देंगे, तो छः एकम छः, फिर उसके बाद प्लस है तो प्लस लिखेंगे, फिर बारह में भाग देंगे चार से तो कितना होगा, चार तिया बारह, तीन होगा। और फिर तीन से तीन में गुणा कर देंगे कितना होगा, नौ होगा। फिर उसके बाद प्लस लिखेंगे, फिर उसके बाद बारह में भाग देंगे छः से तो कितने बार में जाएगा, दो बार में, छः दूना बारह। और फिर दो से गुणा कर देंगे पाँच में तो दो पाँचे दस। फिर उसके बाद अंश को जोड़ देंगे तो कितना होगा, नौ छः पंद्रह और पंद्रह दस पच्चीस, तो ये हो जाएगा पच्चीस बटा बारह। यही आपका आंसर हो गया। अगर आप चाहें तो पच्चीस में भाग दे सकते हैं बारह से, तो जब बारह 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 से भाग देंगे आप पच्चीस में तो कितनी बार में जाएगा, दो बार में जाएगा, बचेगा एक। तो इसको इस तरीके से भी लिख सकते हैं, पच्चीस बटा बारह को आप इस तरीके से भी लिख सकते हैं, एक सही, इसको इस तरीके से भी लिख सकते हैं कि दो सही एक बटा बारह, इस तरीके से भी लिख सकते हैं। पच्चीस बटा बारह को आप इस तरीके से भी लिख सकते हैं, बारह सही एक सही दो बटा बारह, दो सही एक बटा बारह, इस तरीके से आप इसको लिख सकते हैं। और अगर आप ये नहीं लिखते हैं तो भी ये ये भी सही है, ठीक है, ये कोई गलत नहीं है, ये भी सही है। लेकिन अगर आप और छोटा करना चाहते हैं तो इसको इस तरीके से भी लिख सकते हैं, दो सही एक बटा बारह। अगर आप बारह से दो में गुणा करेंगे तो कितना होगा, चौबीस होगा, चौबीस में एक जोड़ेंगे तो पच्चीस होगा, पच्चीस बटा बारह। यानी कि इस तरीके से लिखिए या फिर इस तरीके से लिखिए, इन दोनों का मतलब सेम ही है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि आपको इस वीडियो में भिन्नों का जोड़ करना आसानी से सीख गए होंगे। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और कमेंट करना ना भूलिए। अगली वीडियो में आपको मिलता हूँ, भिन्नों का घटाना बताऊँगा। Thank you.